Hello students, welcome to UPCISS Tally Prime series का लेक्चर नंबर 35 है और हमने पिछले वीडियो में इन्वेंट्री मैनेजमेंट को पूरा डिटेल में समझा था। इन्वेंट्री मैनेजमेंट क्या होता है, इसमें stock item, stock group, stock category, ये सब क्या है, ये सब हम पूरा समझ चुके हैं और बाकी इनको प्रैक्टिकल तो हम आगे देखेंगे ही। और आज हम इस वीडियो में टैक्स के बारे में पढ़ेंगे, what is tax, tax क्या है, GST की कितने प्रकार की होती है, ये सारी चीज़ें आज हम इस वीडियो में पूरा कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर टैक्स क्या है, तो वैसे तो आपको पता होगा कि टैक्स क्या है, फिर भी यहाँ पर एक डेफिनेशन हम देख लेते हैं। टैक्स एक अनिवार्य शुल्क है जो गवर्नमेंट द्वारा किसी व्यक्ति या संगठन पर लगाया जाता है। ठीक है, जो टैक्स है वो किसी व्यक्ति पर भी लगाया जा सकता है या संगठन यानी ऑर्गेनाइजेशन पर भी लगाया जा सकता है। ठीक है, जो संगठन यानी ऑर्गेनाइजेशन होती है वो आपको पता है तीन तरह की होती है, सर्विस ऑर्गेनाइजेशन, ट्रेडिंग और मैन्युफैक्चरिंग। ठीक है, तो टैक्स किसी पर भी लगाया जा सकता है, लेकिन कौन टैक्स के दायरे में है कौन नहीं है वो सारी चीज़ें हम आगे देखेंगे। क्लियर है? तो टैक्स क्या है, एक अनिवार्य शुल्क है जो गवर्नमेंट द्वारा लगाया जाता है किसी व्यक्ति या संगठन पर। उसके बाद गवर्नमेंट उस पैसे को पब्लिक पर खर्च करती है। ठीक है, जो गवर्नमेंट को पैसा मिलता है वो हमें टैक्स से मिलता है और वो पैसा गवर्नमेंट वापस पब्लिक पर ही खर्च करती है। कानून के मुताबिक खुद से या गलती से टैक्स को भुगतान न करने पर जुर्माना या फिर सजा भी मिल सकती है। ठीक है, यानी कि अगर कोई भी टैक्स के दायरे में है और वो टैक्स नहीं पे करता है तो उसे जो है मतलब जुर्माना या फिर सजा दोनों हो सकती है। क्लियर है? तो ये सारी चीज़ें तो आपको पहले से पता थी। अगली हेडिंग है टाइप ऑफ टैक्स, यानी हमारे जो टैक्स हैं वो कितने प्रकार के होते हैं। तो व्यक्ति या संगठन को अलग अलग तरीकों से टैक्स का भुगतान करना होता है। ठीक है, यानी कोई व्यक्ति हो या फिर कोई ऑर्गेनाइजेशन, वो अलग अलग तरीके से टैक्स का भुगतान करती है। टैक्स अधिकारियों द्वारा टैक्स भुगतान के तरीके के आधार पर टैक्स को दो तरीके से डिवाइड किया गया है, एक तो डायरेक्ट टैक्स और दूसरा आपका होता है इनडायरेक्ट टैक्स। ठीक है, अब इन दोनों में डिफरेंस क्या है वो देखिए आगे बताया गया है, पहले हम इसको समझते हैं, फिर यहाँ पर अभी एग्जाम्पल भी इसके देखेंगे। तो यहाँ पर difference between direct and indirect tax. Direct tax वो टैक्स होते हैं जिन्हें कोई व्यक्ति या संगठन सीधे गवर्नमेंट को पे करता है, यानी कि जो पैसा सीधे गवर्नमेंट के पास पहुंचता है वो हमारा डायरेक्ट टैक्स होता है। जैसे इनकम टैक्स हो गया, प्रॉपर्टी टैक्स हो गया या फिर स्टैम्प ड्यूटी हो गया, और इस तरह से और भी बहुत सारे टैक्स होते हैं। ठीक है, इनकम टैक्स ये डायरेक्ट टैक्स क्यों हुआ, ठीक है, इससे पहले यहाँ पर हम इनडायरेक्ट को भी देख लेते हैं, फिर आपको दोनों चीजें एक साथ समझाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर इसके विपरीत इनडायरेक्ट टैक्स वो टैक्स होते हैं जो व्यक्ति या संगठन सीधे गवर्नमेंट को पे ना करके बल्कि उसका जो बर्डन होता है वो दूसरे पर शिफ्ट कर दिया जाता है, जिसे अंत में कंज्यूमर से वसूला जाता है। वो हमारे इनडायरेक्ट टैक्स होते हैं, जैसे GST, वैट और ईडी, एक्साइज ड्यूटी, इस तरह से और भी बहुत सारे टैक्स होते हैं जो कि इनडायरेक्ट टैक्स के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर आपको हम बताते हैं, देखिए दोनों में एग्जैक्टली डिफरेंस क्या है, थोड़ा सा अलग एग्जाम्पल से। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए डायरेक्ट टैक्स यानी कि इनकम टैक्स। ठीक है, तो जब भी किसी व्यक्ति या संगठन यानी कंपनी की इनकम होती है तो उसकी जो इनकम होती है उसके ऊपर गवर्नमेंट जो है वो अपना टैक्स लेती है, जो भी है वन परसेंट टू परसेंट जो भी लेती हो। ठीक है, तो यहाँ पर वो टैक्स जो होता है वो इनकम पर लिया जाता है, यानी कि जो भी व्यक्ति या संगठन है उसकी जो भी इनकम हुई है उसकी इनकम पर इनकम टैक्स लिया जाता है। ठीक है, तो उसे पता होता है, यानी कि जो भी व्यक्ति गवर्नमेंट को टैक्स पे कर रहा है उसे डायरेक्टली पता होता है कि हाँ इतनी इनकम हुई और इतना टैक्स हमने गवर्नमेंट को पे किया सीधे तौर पर। क्लियर है? तो ये इनकम टैक्स होता है। प्रॉपर्टी टैक्स यानी कि जब आप कोई भी प्रॉपर्टी खरीदते या बेचते हैं, यानी कि जब खरीदते हैं तब आपको वहाँ पर उस पर भी टैक्स पे करना होता है, ठीक है। तो वहाँ पर जो टैक्स आप पे करते हैं वो भी आपको डायरेक्टली पता होता है कि हाँ हम इतने की प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं और इस पर हम इतना टैक्स पे कर रहे हैं। और इसी तरह से स्टैम्प ड्यूटी में भी क्या होता है कि ये डायरेक्ट टैक्स इसमें भी हमें पे करना होता है, ठीक है। स्टैम्प ड्यूटी होता क्या है, तो जब भी आप कोई कागजी कार्रवाई करते हैं कानूनी तौर पर तो वहां पर हमें स्टैंप वगैरह बनवाने होते हैं, वहां पर भी आप डायरेक्टली जो है वो पैसा पे कर रहे होते हैं गवर्नमेंट को। क्लियर है? तो ये चीज़ हो गई। अब इनडायरेक्ट टैक्स में क्या होता है कि इनडायरेक्ट टैक्स में भी जो पैसा है वो भी गवर्नमेंट के पास ही जाता है, लेकिन इनडायरेक्टली। इनडायरेक्टली कैसे, तो यहाँ पर अगर हम बात करें, जैसे हम अगर बात करें एक आम आदमी की, ठीक है, जो कि नॉर्मली कहता है कि हम टैक्स नहीं पे करते, लेकिन एक्चुअली में टैक्स वही पे करता है, ठीक है। जैसे हम और आप अगर हम किसी भी किराना की शॉप से या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम या कहीं भी कुछ भी अगर खरीदते हैं तो वहां पर हम उसका मूल्य जो है वो मतलब वो कितनी कीमत है उसकी वो हम चुकाते हैं, ठीक है। साथ ही साथ उसमें टैक्स जो है वो इंक्लूड होता है, ठीक है। तो वो टैक्स फाइनली कौन पे करता है, कंज्यूमर पे करता है। ध्यान देना, यहाँ पर बताया गया है कि कंज्यूमर से वसूला जाता है। अब इसमें होता क्या है, देखिए अगर हम GST की बात करें या वैट की बात करें, हालांकि वैट ये पुराना टैक्स है जो कि अभी ज़्यादातर आइटम पे नहीं लग रहा है, ज़्यादातर अभी GST चल रहा है, ठीक है। कुछ आइटम ऐसे हैं जहाँ पर अभी वैट यूज हो रहा है, क्लियर है, उनके बारे में भी हम बात करेंगे। तो अगर हम GST की बात करें तो ये जो GST है ये इनडायरेक्ट टैक्स के अंतर्गत आता है और इसे पे कौन करता है, इसे पे करते हैं हम, ठीक है। जो नॉर्मल आम आदमी है वो पे करता है। कैसे पे करता है, जैसे मान लेते हैं कि यहाँ पर एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जो कि कंप्यूटर मैन्युफैक्चर करती है, ठीक है। तो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी ने क्या किया, एक कंप्यूटर रेडी किया। अभी यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए एक कंप्यूटर मानते हैं, एक कंप्यूटर रेडी किया, कंप्यूटर की कीमत उसने रखी दस हज़ार रुपये, ठीक है। कितनी रखी, दस हज़ार रुपये विदाउट टैक्स, ठीक है, यहाँ पर इसमें टैक्स नहीं जुड़ा है। अब गवर्नमेंट ने क्या किया कि इसके ऊपर मान लेते हैं एटीन परसेंट या फिर ट्वेंटी एट परसेंट का टैक्स लगाया, ठीक है। थोड़ी देर के लिए यहाँ पर कैलकुलेशन आसान हो जाए इसलिए यहाँ पर हम टेन परसेंट मान लेते हैं। हालांकि टेन परसेंट ये GST के अंतर्गत नहीं है, कोई ये जी मतलब टेन परसेंट GST रेट नहीं है किसी भी आइटम पर, फिर भी मान लेते हैं। तो यहाँ पर दस हज़ार रुपये पर दस परसेंट टैक्स हो गया, यानी कि यहाँ पर इसकी कीमत हो गई कितनी, ग्यारह हज़ार रुपये, ठीक है। तो यहाँ पर कंप्यूटर की कीमत कितनी हो गई, ग्यारह हज़ार रुपये हो गई। अब इसके मैन्युफैक्चरर जो है ये जब सेल करेगा, यानी कि मैन्युफैक्चरर सेल करेगा तो जो ट्रेडर है वो खरीदेगा। ट्रेडर यानी जो tranding organization होती है माल को खरीद करके बेच देती है, ठीक है। तो जो tranding organization यानी जो ट्रेडर है वो इसको खरीदेगा कितने का, एक लाख, सॉरी एक लाख नहीं बल्कि ग्यारह हज़ार का है, ठीक है। ग्यारह हज़ार रुपये का ये खरीदेगा। अब इसमें ग्यारह हज़ार रुपये में उसे पता है कि एक हज़ार रुपये क्या है, टैक्स है। एक हज़ार रुपये क्या है, टैक्स है। उस कंप्यूटर की कीमत दस ही हज़ार है, लेकिन जो एक हज़ार एक्स्ट्रा है वो GST है, यानी कि वो टैक्स है। क्लियर है? तो यहाँ पर मैन्युफैक्चरर ने क्या किया कि मैन्युफैक्चरर ने दस हज़ार पर जो एक हज़ार रुपये टैक्स लगा था उसने मैन्युफैक्चरर ने तो गवर्नमेंट को पे कर दिया, ध्यान देना, गवर्नमेंट को मैन्युफैक्चरर ने वो टैक्स एक हज़ार रुपये पे कर दिया, लेकिन उसने क्या किया, ट्रेडर से ले लिया, ठीक है, ट्रेडर से ग्यारह हज़ार रुपये ले लिया। अब जो दस हज़ार रुपये है वो मैन्युफैक्चरर ने अपनी जेब में रख लिए, ठीक है, और जो एक हज़ार रुपये था वो गवर्नमेंट को जो दिया था उससे एडजस्ट कर दिया। क्लियर है, यानी मैन्युफैक्चरर के पास दस हज़ार रुपये नगद पहुंच गया, एक हज़ार जो ट्रेडर से मतलब ग्यारह हज़ार लिए, लेकिन एक हज़ार गवर्नमेंट को पे कर दिया था, एडजस्ट हो गया। आई थिंक यहाँ पर आप समझ गए होंगे, ठीक है, वीडियो आप रिपीट कर सकते हैं अगर कोई दिक्कत है तो। यहाँ पर क्या हुआ, अब जो ट्रेडर ने खरीदा ग्यारह हज़ार रुपये का, ठीक है, ग्यारह हज़ार का खरीदा। अब यहाँ पर क्या होगा कि ट्रेडर भी अपना उसमें कुछ प्रॉफिट लेगा, ठीक है, मतलब वो ऐसा तो नहीं है कि ग्यारह हज़ार का खरीदा तो ग्यारह हज़ार का बेच देगा। हालांकि ट्रेडर के लिए इस कंप्यूटर की कीमत ग्यारह हज़ार अभी भी नहीं है, कितनी है, दस हज़ार है, वो टैक्स अलग चलता है, ठीक है। तो यहाँ पर कंप्यूटर की कीमत अभी भी दस ही हज़ार है और एक हज़ार रुपये जो है वो GST यानी कि टैक्स है। अब वो आगे मान लेते हैं उसको एक हज़ार रुपये प्रॉफिट भी चाहिए, कितना चाहिए, एक हज़ार रुपये उसको अपना प्रॉफिट चाहिए कंप्यूटर पर। तो ट्रेडर अगले वाले अपने आगे ट्रेडर या रिटेलर को जिसको भी बेचेगा, ठीक है, तो वो कितने का खरीदेगा, वो मतलब यहाँ पर दस हज़ार का नहीं खरीदेगा बल्कि ग्यारह हज़ार का खरीदेगा। ध्यान रखना कितने का खरीदेगा, ग्यारह हज़ार रुपये का खरीदेगा, लेकिन जो एक हज़ार रुपये टैक्स था ये भी तो मतलब इस लेगा, यहाँ पर जो ट्रेडर है ये भी तो इससे वसूल करेगा, तो एक हज़ार ये, दस हज़ार ये, प्लस एक हज़ार रुपये और, ठीक है, तो टोटल हो गया बारह हज़ार रुपये, ठीक है। तो ये जो ट्रेडर है इसको बारह हज़ार नहीं बल्कि बारह हज़ार प्लस पे करने होंगे, क्योंकि यहाँ पर GST भी बढ़ जाएगा, क्योंकि दस परसेंट यहाँ पर दस हज़ार रुपये पर लगा था, ठीक है। अब की बार फिर से दस परसेंट लगेगा, लेकिन अब की दस हज़ार पे नहीं लगेगा क्योंकि दस हज़ार पर तो पहले ही लग चुका है, ठीक है। ये वैल्यू एडिशन टैक्स होता है, इसके बारे में हम बात करेंगे कभी किसी वीडियो में कि पूरा एग्जैक्टली किस तरह से यहाँ पर कैलकुलेशन होती है, लेकिन यहाँ पर आपको शॉर्ट में बता देते हैं कि दस हज़ार पर दस परसेंट पहले ही लग चुका है, तो जब उसी माल को आगे फिर से मतलब कभी भी खरीदा या बेचा जाएगा तो जिस पर टैक्स लग चुका है उस अमाउंट पर टैक्स नहीं लगेगा। इसकी जो कीमत एक हज़ार रुपये बढ़ी है, बढ़ी क्यों, क्योंकि ये ट्रेडर अपना एक हज़ार रुपये प्रॉफिट लेगा, तो इसकी कीमत ग्यारह हज़ार हो गई। तो ग्यारह हज़ार जो हो गई तो इसमें दस हज़ार पर टैक्स पहले ही लग चुका है, तो सिर्फ एक हज़ार पर टैक्स लगेगा, लगेगा दस परसेंट, तो एक हज़ार पर दस परसेंट लगेगा, तो ये कितना हो जाएगा सौ रुपये। यानी कि यहाँ पर पूरा टोटल अमाउंट कितना हो गया, देखिए दस हज़ार का कंप्यूटर था और एक हज़ार रुपये अपना उसने प्रॉफिट लिया तो ग्यारह हज़ार हो गया, और एक हज़ार रुपये तो पुराना वाला टैक्स GST मतलब वो था ही, प्लस सौ रुपये और, यानी कि टोटल कितना हो गया बारह हज़ार सौ रुपये। तो ये जो तीसरे नंबर का यहाँ पर ट्रेडर है ये बारह हज़ार सौ रुपये पे करेगा इसको, क्लियर है। तो ये यहाँ पर इस तरह से चलता है, यानी कि टैक्स पे यहाँ पर मैन्युफैक्चरर ने भी गवर्नमेंट को टैक्स पे किया, और ये ट्रेडर यहाँ पर ट्रेडर के पास कितना एक्स्ट्रा अमाउंट आ गया, तो ये जो एक हज़ार रुपये यहाँ पर टैक्स इसको दिया गया था, ठीक है, यहाँ पर आई थिंक आपको समझने में कंफ्यूजन हो रही होगी, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, इसको हम कभी देख लेंगे। अभी यहाँ पर आप बस यहाँ पर थोड़ा सा समझने की कोशिश करें, समझ में आई थिंक आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसके लिए डायग्राम प्रॉपर होना चाहिए, और आई थिंक डायग्राम हमने शायद नोट्स में नहीं दिया है, तो इसके ऊपर जो है हम बात कर लेंगे किसी वीडियो में। हाँ, यहाँ पर डायग्राम जो है वो नहीं है फिलहाल। अगर आप इसको अभी समझना चाहते हैं पूरा डिटेल में, तो जो tally ERP 9 की सीरीज है वहाँ पर हमने इसको अच्छे से एक्सप्लेन किया था कि GST जो है वो किस तरह से कैलकुलेट होती है, ठीक है। फिलहाल अभी यहाँ पर इसको हम यहीं पर छोड़ देते हैं। अगर आप कमेंट करेंगे तो हम यहाँ पर GST किस तरह से कैलकुलेशन इसकी चलती है वो आपको हम किसी वीडियो में बता देंगे, या फिर आप tally ERP 9 वाली जो सीरीज है वहाँ से देख सकते हैं, वहाँ पर हमने डायग्राम वगैरह यूज करके बताए हैं, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर GST कैलकुलेट किस तरह से होती है वो आप देख सकते हैं। फाइनली यहाँ पर हमें ये पता है कि जो GST है यानी जो टैक्स है वो फाइनली कंज्यूमर पे करता है, यानी कि जो उस माल को यूज करता है। कंज्यूमर कौन होता है? जो उस माल को कंज्यूम करता है, यूज करता है, ठीक है। तो ये टैक्स इनडायरेक्ट टैक्स में आते हैं। आप बस इतना याद रखें कि GST जो है वो इनडायरेक्ट टैक्स के अंतर्गत आता है। क्लियर है? तो यहाँ पर आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर आपके टैक्स देखिए, यहाँ पर एग्जाम्पल भी बताया गया है कि इनडायरेक्ट टैक्स के एग्जाम्पल कौन से हैं और डायरेक्ट टैक्स के एग्जाम्पल कौन से हैं, ठीक है। ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, पूरा डायग्राम दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, फिर उसके बाद Introduction to GST. अब यहाँ पर बताया गया कि GST क्या है। तो यहाँ पर आगे बताया गया कि GST स्वतंत्रता के बाद हमारे देश में एक परिवर्तनकारी कर सुधार है। वर्तमान में केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा लगाए जा रहे सभी टैक्स इनडायरेक्ट टैक्सेस के अंतर्गत ले लिए गए हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए एक वर्ड मिस हो गया, यहाँ पर टैक्स लिखना भूल गया आई थिंक, ठीक है, तो फिलहाल कोई नहीं। तो यहाँ पर करंट टाइम में जितने भी ज़्यादातर टैक्स जो है वो GST के अंतर्गत आ गए हैं। अभी करंट टाइम में GST को वन नेशन वन टैक्स और वन मार्केट कहा गया है, ठीक है। इससे पहले आपको अगर पता होगा तो पता होगा वेट में क्या होता था कि अलग अलग स्टेट वाइज अलग अलग रेट होते थे, यानी कि आप अगर मान लेते हैं यूपी से कंप्यूटर खरीदेंगे तो कंप्यूटर एक आइटम है, तो अगर इस कंप्यूटर पर वेट जो है वो मान लेते हैं फाइव परसेंट लग रहा है, तो किसी दूसरी स्टेट में उसी आइटम पर जो उसका रेट था, टैक्स रेट, वो डिफरेंट हो सकता था, ठीक है। तो ये चीज़ थी पहले, लेकिन अभी GST के अंतर्गत क्या हो गया कि वन नेशन यानी इंडिया में, पूरी इंडिया में कहीं से भी आप कोई भी आइटम परचेज करेंगे उस पर उतना ही टैक्स लगेगा जितना कि किसी भी स्टेट में लगेगा, ठीक है। तो one nation one tax one market, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर GST को one nation one tax and one market कहा गया है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, what is GST. GST क्या है? तो GST का पूरा नाम है गुड्स एंड सर्विस टैक्स, जो वस्तुओं और सेवाओं को खरीदने या फिर बेचने पर लगाया जाता है, जो कि एक इनडायरेक्ट टैक्स है जिसे 1 जुलाई 2017 से लागू किया गया था, ठीक है। ये GST की डेफिनेशन है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और ये सारी चीजें तो आपको पहले से पता होगा। type of gst, तो GST जो है वो चार प्रकार की होती है। आपने ज्यादातर तीन तरह की सुनी होंगी, लेकिन एक चौथी भी होती है, ध्यान रखना, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है कि cgst, sgst और igst और utgst होता है। cgst का पूरा नाम है central goods and service tax, sgst यानी कि state goods and services tax, ठीक है। सर्विसेज होता है, ध्यान रखना, गुड्स एंड सर्विसेज, सर्विस नहीं हो सर्विसेज होता है। सर्विस और सर्विसेज में आपको पता है क्या डिफरेंस है, ठीक है। और igst यानी integrated goods and services tax, ठीक है। तो यहाँ पर cgst और sgst तब लगाया जाता है जब हम माल को एक ही स्टेट में खरीदते और बेचते हैं। जैसे मान लेते हैं अभी हम यूपी के हैं, ठीक है, तो अगर यूपी में ही हम यूपी से ही माल को खरीदें यानी परचेज करें और यूपी में ही सेल करें, ध्यान रखना यूपी से ही माल को खरीदा, यूपी से ही माल मतलब यूपी में ही माल को बेचा और हम भी यूपी के ही हैं, तो यहाँ पर आपका लगेगा cgst and SGST. Clear है, मतलब दोनों लगेंगे। ये दोनों अलग अलग क्यों होते हैं अभी हम बात करेंगे। यहाँ पर cgst का मतलब ये central goods and service tax है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट चार्ज करती है, और sgst यानी कि ये स्टेट गवर्नमेंट चार्ज करती है। आपको पता है कि इंडिया में गवर्नमेंट कितनी तरह की है, दो तरह की है, ठीक है, एक स्टेट गवर्नमेंट और दूसरी होती है सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है। तो अब पैसा स्टेट गवर्नमेंट को भी चाहिए और सेंट्रल गवर्नमेंट को भी चाहिए, ठीक है। तो जब भी हम माल को खरीदते या बेचते हैं तो दोनों गवर्नमेंट टैक्स लगाती हैं, स्टेट गवर्नमेंट भी लगाती है और सेंट्रल गवर्नमेंट भी लगाती है, ठीक है। हालांकि जो पहले वेट था तो वेट में क्या होता था कि वेट स्टेट गवर्नमेंट ही लगाती थी, सेंट्रल का उसमें कोई हाथ नहीं होता था। लेकिन जब मैन्युफैक्चरिंग होती थी, जो एक्साइज ड्यूटी लगती थी वो सेंट्रल गवर्नमेंट लगाती थी। लेकिन अभी क्या है कि जो गुड्स है वो मैन्युफैक्चर हो या परचेस सेल हो, कुछ भी हो, वहाँ पे लगेगा GST ही, और उसमें भी cgst जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट मतलब इसका पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाता है, और sgst जिसका पैसा स्टेट गवर्नमेंट के पास जाता है, ठीक है। तो cgst sgst हम कब लगाएंगे, ये हम तब लगाएंगे जब हमारा मतलब एक ही स्टेट में परचेज और सेल हो रहा होगा। इसको बोलते हैं इंट्रा स्टेट सेल या परचेज, ठीक है। इंट्रा स्टेट, इंट्रा स्टेट का मतलब एक ही स्टेट में माल को खरीदना और बेचना, ये इंट्रा स्टेट के अंतर्गत आता है, ध्यान रखना, इंटर नहीं इंट्रा स्टेट, ठीक है। और इंटर स्टेट वो होता है जब हम स्टेट से बाहर जाते हैं, क्लियर है, ध्यान रखना। इंट्रा स्टेट यानी कि अपनी ही स्टेट में है, और इंटर स्टेट यानी कि स्टेट से बाहर चले गए। तो अगर स्टेट से बाहर चले जाएंगे यानी कि स्टेट के बाहर से माल को खरीदेंगे या बेचेंगे तो हमारा लगेगा igst, ठीक है। और igst का जो पैसा है ये जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के पास, ठीक है। ये किसके पास जाता है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाता है, क्लियर है। UTGST union territory goods and services tax, ठीक है। यहाँ पर यूनियन टेरिटरी का मतलब होता है केंद्र शासित प्रदेश। आपको पता होगा जो केंद्र शासित प्रदेश होते हैं जैसे दिल्ली हो गया और कई सारे हैं, लक्षद्वीप हो गया, ठीक है, अंडमान निकोबार हो गया, और यहाँ पर बात करें और भी कई सारे अभी नाम नहीं याद आ रहे, ठीक है। तो ये और हिमाचल प्रदेश हो गया, ठीक है। तो ये सब जो है ये केंद्र शासित प्रदेश होते हैं जहां पर utgst लगता है। utgst जब लगता है तो ये बिल्कुल एज अ मतलब sgst की तरह ही होता है, ठीक है। sgst ट्रीट किया जाता है क्योंकि ये भी जो है मतलब स्टेट ही होती है। तो इसमें क्या होता है कि cgst के साथ में utgst लगता है, क्लियर है। अगर हम नॉर्मली यूपी से बिहार से हैं तो वहाँ पर cgst और sgst लगता है, लेकिन अगर हम किसी केंद्र शासित प्रदेश से हैं तो वहाँ पर cgst के साथ में utgst लगता है, क्लियर है। ये चीज़ होती है। हालांकि utgst को एज अ sgst ही ट्रीट किया जाता है क्योंकि बस नेम में केवल डिफरेंस है, बाकी सारी चीज़ें वैसी ही रहती हैं, ठीक है। utgst का पैसा ये स्टेट के पास ही रहता है और cgst का पैसा ये सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाता है, ठीक है। और जो igst हमने बताया था कि इसका पैसा जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाता है, तो डायरेक्टली सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाता है, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करती है कि स्टेट गवर्नमेंट को भी पैसा दे देती है। इसके अलग पैरामीटर्स हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे एक वीडियो में अगर आप कहेंगे तो, ठीक है।
कि GST किस तरह से काम करती है और किस, कौन सा पैसा किस गवर्नमेंट के पास कैसे जाता है, ये सब पूरा थ्योरेटिकली होता है। तो अगर आप पढ़ना चाहेंगे तो बता देंगे, वरना यहाँ पर हम ज़्यादातर फोकस प्रैक्टिकल पर कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, देखिए आगे बताया गया है CGST, यहाँ पर पूरा नेम और इसे लगाता कौन है, यानी कि इसका पैसा कलेक्ट कौन करता है, ठीक है। तो ये बताया गया है central government, state government, central government, ठीक है, और यहाँ पर ये यूनियन टेरिटरी गवर्नमेंट, क्लियर है। यूनियन टेरिटरी यानी कि स्टेट गवर्नमेंट ही होती है। और यहाँ पर यह भी बताया गया है कि किस तरह का transaction within a single state, ठीक है, यानी कि अगर सिंगल स्टेट में ही हम ट्रांजैक्शन करेंगे जिसको बोलते हैं इंट्रा स्टेट, तो यहाँ पर आपका सेंट्रल और स्टेट लगेगा, ठीक है। और अगर यहाँ पर बिटवीन टू डिफरेंट स्टेट और स्टेट एंड यूनियन टेरिटरी, यानी कि यूनियन टेरिटरी स्टेट ही होती है, तो अगर डिफरेंट स्टेट में जाएंगे तो वहाँ पर वो आपका इंटर स्टेट होगा और वहाँ पर आपका igst लगेगा, ठीक है। और utgst ये सब हम एक्सप्लेन कर चुके हैं। तो यहाँ पर आगे बताया गया है कि GST रेट के बारे में, तो GST के जो टोटल हैं वो आपके पांच रेट हैं, जिसमें zero percent, five percent, twelve percent, eighteen percent and twenty eight percent, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर आपको पता कैसे चलेगा कि किस तरह के आइटम पर कितना परसेंट लगेगा, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि जिस तरह का बिजनेस हैंडल करेंगे तो उसमें उस तरह के आइटम परचेज करेंगे तो वो आपको पता ही रहेगा, क्योंकि आप माल खरीदेंगे तो वहाँ पर वो खुद ही उस आइटम पर उतना रेट लगा के देंगे, तो आपको पता रहेगा। फिर भी अगर आपको पूरी नॉलेज चाहिए तो यहाँ पर आप जो है इसको गूगल कर सकते हैं, GST रेट, बहुत सारे आइटम होते हैं, लाखों आइटम है, ठीक है। तो लाखों आइटम पर आपको एक पूरी एक्सप्लेनेशन के साथ मिल जाएगा कि हाँ किस आइटम पर एक्जैक्टली कौन सा रेट लगता है। बाकी इसको अगर आप सर्च करेंगे तो आपको अलग अलग पैरामीटर्स पर कई सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी, ठीक है। और बाकी यहाँ पर जो हम प्रोजेक्ट यूज करेंगे उसमें तो आपको बताएंगे ही। तो जीरो परसेंट में वो आता है जो कि नील रेटेड होता है, बाकी five percent, twelve percent, eighteen and twenty eight, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं, यहाँ पर टोटल पाँच रेट हैं GST के। और आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर आपका जो GST है वो पूरा कंप्लीट हो गया है। तो यहाँ पर हम इन्वेंट्री मैनेजमेंट और GST दोनों को समझ चुके हैं। अब यहाँ पर जो अगला वीडियो होगा उसमें हम एक्सरसाइज थ्री सॉल्व करेंगे, जिसमें यहाँ पर हम माल को खरीदेंगे और बेचेंगे, उसमें GST भी लगाएंगे। तो ये सिर्फ एक्सरसाइज होगी जिसमें सिर्फ एक ही मंथ को हम कंप्लीट करेंगे और बाकी कैश स्टडी टू तो हमारा पूरा प्रोजेक्ट है ही है, ठीक है। और यहाँ पर आगे बताया गया है कि GST के दायरे में कौन-कौन आता है, इसको भी समझ लेते हैं। तो देखिए GST के दायरे में रेगुलर, यहाँ पर GST में भी दो तरह के यहाँ पर डीलर होते हैं, एक होता है रेगुलर डीलर और दूसरा होता है कंपोजिशन डीलर, ठीक है, और एक होता है अनरजिस्टर्ड। तो अनरजिस्टर्ड तो हालांकि अलग हो गया। तो देखिए रेगुलर डीलर कौन होता है, रेगुलर डीलर वो होता है जिसका टर्नओवर जो है वो डेढ़ करोड़ से ज़्यादा होता है, पर एनम हो रहा है, ठीक है, यानी डेढ़ करोड़ से ज़्यादा उसका टर्नओवर होता है, वो होता है रेगुलर, ठीक है। रेगुलर होता है मतलब वो रेगुलर के अंतर्गत आता है। बाकी यहाँ पर अगर आप इनलीगली जाएंगे तो फिर वो गलत है, ठीक है। तो अगर आपके बिजनेस का टर्नओवर एक साल का डेढ़ करोड़ से ज़्यादा है तो आप रेगुलर होंगे, ठीक है, यानी कि रेगुलर डीलर होंगे। और आप मतलब GST रजिस्ट्रेशन तो आपको लेना ही लेना है क्योंकि आप रेगुलर में हैं, क्लियर है। तो ये रेगुलर डीलर होते हैं जहां पर GST इनको जो है पे करना होता है गवर्नमेंट को, ठीक है। हालांकि ऐसा नहीं है कि GST ये गवर्नमेंट को पे करते हैं, GST ये नहीं पे करते, मतलब गवर्नमेंट को यही पे करते हैं, लेकिन ये आगे कंज्यूमर से या फिर अपने आगे वाले रिटेलर से वो वसूल कर लेते हैं, क्लियर है। तो ये अपने जेब से नहीं पे करते, चाहे वो रेगुलर डीलर हो या कंपोजिशन डीलर हो, क्लियर है।
तो यहाँ पर टर्न ओवर क्या होता है, तो देखिए कई लोगों को पता होगा लेकिन फिर भी बता देते हैं। टर्नओवर यानी कि एक बिजनेस में 12 मंथ में यानी एक साल के अंदर कितना माल खरीदा गया, कितना बेचा गया। इनकम से नहीं मतलब होता है, टर्नओवर का सीधा मतलब है जैसे आपने 50 लाख का माल खरीदा और उससे 60 लाख का बेच दिया, ठीक है। तो इस तरह से टर्नओवर पता चलता है कि आपका जो टर्नओवर है वो कितना है, ठीक है। और अगर बात करें कंपोजिशन डीलर की, तो यहाँ पर कंपोजिशन डीलर वो होते हैं जो डेढ़ करोड़ से जिनका नीचे होता है, ठीक है, डेढ़ करोड़ से कम होता है और 20 लाख से ज़्यादा होता है। ध्यान रखना 20 लाख से डेढ़ करोड़ के बीच में जिनका टर्नओवर होता है वो आते हैं कंपोजिशन डीलर में, ठीक है, मतलब वो कंपोजिशन कैटेगरी में होते हैं, बाकी टैक्स ये भी पे करते हैं, ठीक है। और यहाँ पर नीचे कॉलम में बताया गया देखिए one percent GST tax to be paid on turnover, यानी कि जो कंपोजिशन डीलर होते हैं तो इनका जो टर्नओवर होता है उस पर इन्हें जो है वन परसेंट जीएसटी पे करना होता है, ठीक है, टर्नओवर पर वन परसेंट जीएसटी पे करना होता है। और जो रेस्टोरेंट टाइप के जो मतलब बिजनेस होते हैं उसमें फाइव परसेंट जीएसटी पे करना होता है टर्नओवर के ऊपर, ठीक है। तो ये कंपोजिशन होते हैं। और रेगुलर में जब वो माल खरीदते हैं और बेचते हैं तो वहाँ पर तो वो पे करते ही करते हैं। और अनरजिस्टर्ड की बात करें तो अनरजिस्टर्ड डीलर जिनका मतलब बीस लाख से नीचे है वो अनरजिस्टर्ड के अंतर्गत आते हैं, उनको जीएसटी में रजिस्ट्रेशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, मतलब ज़रूरत का मतलब कंपलसरी नहीं है, बाकी आप लेना चाहें तो ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। कंज्यूमर की बात करें तो हम लोग जो कि नॉर्मल उस सामान को खरीदते हैं और कंज्यूम करते हैं यानी यूज़ करते हैं, तो वो कंज्यूमर होते हैं, क्लियर है। तो यहाँ पर पता चल गया होगा कि कौन टैक्स के दायरे में आता है कौन नहीं आता है, ठीक है। तो एक्चुअली गवर्नमेंट को टैक्स यही रेगुलर या कंपोजिशन मतलब यही डीलर जो है वो गवर्नमेंट को टैक्स पे करते हैं, लेकिन ये आगे कंज्यूमर से वसूल लेते हैं। तो फाइनली जेब से पैसे किसके जाता है, कंज्यूमर के जेब से पैसा जाता है टैक्स का, लेकिन पे कौन करता है, रेगुलर या कंपोजिशन डीलर जो मतलब गवर्नमेंट को टैक्स ये पे करते हैं, क्लियर है। यहाँ पर आगे बताया गया है कि किस तरह का डीलर किससे खरीदेगा तो टैक्स लगेगा कि नहीं लगेगा। देखिए रेगुलर डीलर अगर परचेज करेगा रेगुलर डीलर से तो जीएसटी लगेगी, और रेगुलर डीलर अगर परचेज करेगा कंपोजिशन डीलर से तो जीएसटी नहीं लगेगी, ठीक है। अब इसके बारे में जो हम एंट्री करना स्टार्ट करेंगे तो ये पूरा प्रैक्टिकली आपको बताएंगे तभी समझ आएगा, वरना अभी बता देंगे तो आपको रटना पड़ेगा, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर अभी इसको हम स्किप कर देते हैं, ठीक है। ये हम फिर से एक बार देख लेंगे जब इसकी एंट्री प्रैक्टिकली आएंगी। अभी बस इतना ध्यान रखें कि अगर आप रेगुलर डीलर हैं तो इसमें से आप ये तीन रूल और ये नीचे के तीन रूल याद रखें, ठीक है। अगर आप रेगुलर हैं तो रेगुलर अगर रेगुलर से परचेज करेगा तो जीएसटी एप्लीकेबल है, रेगुलर अगर कंपोजिशन से परचेज करेगा, ठीक है, ध्यान रखना परचेज करते टाइम जीएसटी नॉट एप्लीकेबल है, और अगर रेगुलर अनरजिस्टर्ड से परचेज करेगा तो जीएसटी एप्लीकेबल है, लेकिन ये टैक्स ऑन रिवर्स चार्ज में जो है मतलब लगती है, तो इसका पूरा मेथड अलग है, इसके बारे में हम बात करेंगे प्रैक्टिकल एंट्री में, ठीक है। और अगर रेगुलर डीलर सेल करेगा, ठीक है, रेगुलर डीलर सेल करेगा रेगुलर डीलर को ही तो जीएसटी लगेगी, और अगर रेगुलर डीलर सेल करेगा कंपोजिशन को तब भी लगेगी, और रेगुलर अगर अनरजिस्टर्ड को सेल करेगा तब भी लगेगी। यानी कि रेगुलर डीलर अगर माल को बेचेगा तो किसी को भी बेचे जीएसटी लगनी ही लगनी है, ठीक है। और अगर वो खरीदेगा तो वो डिपेंड करता है, हमने बता दिया आपको। इसी तरह से आप बाकी पढ़ सकते हैं, और इसको जब हम प्रैक्टिकल एंट्री इसकी देखेंगे तब यहाँ पर एक बार फिर से आएंगे। और इसके बाद यहाँ पर टर्मिनोलॉजी ऑफ अकाउंटिंग, जिसमें यहाँ पर अकाउंटिंग से रिलेटेड कुछ वर्ड दिए गए टर्मिनोलॉजी हैं, आप पढ़ सकते हैं। और बाकी यहाँ पर नीचे आप पढ़ ही सकते हैं, और इसके बारे में वैसे तो मैं कई वीडियोस में बता चुका हूँ, अब मैं नहीं बताने वाला, आप समझ सकते हैं। और ऊपर बढ़ते हैं यहाँ पर, और बाकी यहाँ पर देखिए नोट्स में आई थिंक मैंने सारी चीज़ें कंप्लीट कर ली हैं, बस आपको एक्सरसाइज थ्री जो है ये सॉल्व करवानी है। और इसमें जो वाउचर्स हैं, वाउचर्स भी बाकी हैं, तो जब हम प्रैक्टिकल देखेंगे तो वाउचर्स को भी कंप्लीट कर लेंगे, यानी समय समय पर ज़रूरत पड़ने पर हम नोट्स को जो है एक बार देख लिया करेंगे। तो यहाँ पर आई थिंक ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई होंगी। तो अगली वीडियो में हम एक्सरसाइज थ्री जो है वो सॉल्व करेंगे, जो कि tranding organization पर बेस्ड होगी। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.